Hello friends, कैसे हैं आप लोग? Meenu Agarwal Kitchen पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बना रहे हैं Soya pulao, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और protein से भरपूर होता है। तो आप इस बार ये ज़रूर बना के खिलाइएगा, बच्चे हों या बड़ों, सभी को ये खिलाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। ये इतना टेस्टी भी होता है और पूरी तरह से हेल्थी बहुत ज़्यादा होता है। तो चलिए फिर बनाते हैं इसे फटाफट। तो Soya pulao बनाने के लिए हमने सबसे पहले गैस पे कढ़ाई रख दिया और उसमें दो चम्मच तेल डाल दिया। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। इसके बाद हम तेल को चारों तरफ चल लगा देंगे, हिला देते हैं मतलब कि कढ़ाई को, जिससे कि हम अब जो soyabean की बड़ी डालेंगे वो इसमें चिपकेगी नहीं। ये हमने soyabean की बड़ी ले ली है, एक कटोरी बड़ी ले ली है। इसे मैंने पहले गर्म पानी में उबाल लिया था, उसके बाद इसे ठंडे पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। गर्म पानी में जब उबाला था तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था, जिसमें हल्का सा इसमें नमक का टेस्ट आ जाए। उसके बाद निचोड़ के अब हम इसे कढ़ाई में डाल के भून लेते हैं, जिससे कि इसमें कच्चापन जो होएगा वो दूर हो जाएगा। ऐसे भूनने से इसमें soyabean की बड़ी में बिल्कुल कच्चा टेस्ट नहीं आएगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, इस समय गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा, नहीं तो सारी बड़ी जल जाएगी। और इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाएगा। देखिए इसका कलर हल्का सा गोल्डन हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। सारी बड़ियों को हम इसी तरह से प्लेट में निकाल लेते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और इसमें protein की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आप इसे ज़रूर बना के खिलाइएगा। इस तरीके से खिलाएंगे तो बच्चों को बहुत, बच्चे हों या बड़े, सभी को बहुत अच्छा लगेगा। इस, इसके बाद मैंने सेम यही कढ़ाई ले ली है, इसमें दो चम्मच तेल और डाल दिया है। पहले से हमारा थोड़ा सा तेल था इसमें। इसके बाद इसमें जब तेल गर्म हो गया इसमें हम डाल देते हैं आधी चम्मच जीरा। जीरा हो गया है। इसके बाद मैंने प्याज को लंबे लंबे पीस में काट लिया है और इसको हल्का सा जब इसका कलर चेंज होएगा तब तक हमें इसे भूनना है। गैस का फ्लेम याद रखिएगा लो ही रखना है, गैस का फ्लेम हाई मत रखिएगा। इसके बाद हमने टमाटर ले लिया है एक, हम इसमें एक टमाटर को काट दिया है मैंने पहले, उसको डाल देते हैं। इसके बाद दो हरी मिर्च ले लिए हैं, एक को मैंने लंबे लंबे पीस में काटा है और एक को छोटे पीस में काट लिया है। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ये भी डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें थोड़ा सा चटपटापन आ जाएगा pulao में हमारे। इसको मिक्स कर देते हैं और एक सेकंड के लिए इसी तरह से भून लेते हैं सारे मसालों को। इसके बाद ये चावल ले लिए हैं, एक कटोरी चावल लिए हैं। इसको मैंने पहले से भिगो दिया था, आधे घंटे पहले धोकर भिगो लिया था। और उसके बाद मैं पानी सहित ये चावल इसमें डाल देती हूँ।
आप चाहें तो इसे Soya pulao को कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन ये कढ़ाई में भी बहुत अच्छा बनेगा। अगर आप आगे देखते रहिए इसे कितना अच्छा बनेगा ये और कितना टेस्टी लगेगा। इसके बाद मैंने इसमें दो कटोरी पानी डाल दिया है, क्योंकि एक कटोरी चावल थे तो हम इसमें डालेंगे दो कटोरी पानी। इसके बाद हम ये सोया बड़ी जो हमने भूनी थी ये इसमें डाल देते हैं। उसके बाद हम इसमें डालें कुछ फ्लेवरफुल मसाले डाल देते हैं। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप जितना तीखा पसंद करते हैं आप उसी हिसाब से डालिएगा। और ये मैंने सेजवान का फ्राइड राइस मसाला ले लिया है, ये मैं इसमें एक चम्मच डाल देती हूँ। और अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे इसमें आधी चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा इसमें नमक। इसके बाद मैंने एक चम्मच गरम मसाला ले लिया है, ये घर का गरम मसाला है, ये इससे इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है, इसलिए मैं इसमें ये भी डाल रही हूँ। इसके बाद हम सारी सब्जियों को इसमें मिक्स कर देते हैं। आप अपनी इच्छा से जो भी आपको सब्जियाँ पसंद हो वो इसमें डाल सकते हैं। दो मिनट तक इसे इसी तरह चलाने के बाद ये मैंने एक शिमला मिर्च ले ली है, ये भी मैं इसमें डाल देती हूँ। इससे शिमला मिर्च जो होती है उसका टेस्ट इसमें Soya pulao में बहुत अच्छा आता है। तो अगर आपको पसंद है तो आप इसे ज़रूर डालिएगा, नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद सारी सब्जियों को मिला देते हैं। मिलाने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख देते हैं लो फ्लेम पर। लो फ्लेम पर ही रखिएगा इसे पाँच मिनट के लिए। और इसके बाद बीच में इसे एक बार ज़रूर चलाइएगा। देखिए पाँच मिनट हो गई है, हमने इसे एक बार और चला लिया था। हमारा pulao, Soya pulao तैयार हो गया है। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, पूरी किचन महक गई है मेरी, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। इसके बाद इसे थोड़ा सा मैं दो मिनट के लिए और ढककर रख देती हूँ। गैस को बंद कर दिया है। इसके बाद हम दो मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। देखिए दो मिनट हो गई हैं, हम इसे खोल के देख लेते हैं। हमारा pulao तैयार हो गया है, Soya pulao. और इसके ऊपर से हम डाल देते हैं धनिया पत्ती। मैं इसमें डंडी सही धनिया पत्ती डाल रही हूँ क्योंकि इससे बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद हम इसे कर लेते हैं सर्व। फ्रेंड्स, अगर आप किसी को प्रोटीन खिलाना चाहती हैं तो आप एक बार ये Soya pulao ज़रूर बनाइएगा। आपको बहुत ज़्यादा एक तो टेस्टी लगता है, ऊपर से healthy बहुत ज़्यादा होता है ये। अगर आपको मेरी वीडियो अगर ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो आप प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी लगी। चलिए फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।